Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So dear students, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं bsc 3rd year botany 2nd paper experimental embryology morphogenesis and elementary biostatistics. So चलिए इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। टाइम है आपका थ्री आवर्स, मैक्सिमम मार्क्स हैं फिफ्टी। सो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग नोट डिस्कशन करेंगे कि नोट में क्या दिया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है। कितने बच्चे, बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जो वो क्या करते हैं, विदाउट नोट डिस्कस किए वो क्वेश्चन करना स्टार्ट कर देते हैं और यहीं पर वो गलत कर देते हैं कि वह जितने भी क्वेश्चन होते हैं वो सब क्वेश्चन कर देते हैं। सो चलिए फर्स्टली नोट्स को डिस्कस करते हैं। फर्स्ट है attempt five question in all selecting two question from each section A and B each. Means यहाँ पे आपको section A and section B दिया गया है, जिसमें से सिर्फ आपको टू क्वेश्चन कंप्लीट करने हैं। सेकेंड है question number first is compulsory, means आपको क्वेश्चन फर्स्ट जो है वो कंपल्सरी है, इसमें सभी क्वेश्चन को करना है। थर्ड है all question carry equal marks, means यहाँ पे सभी क्वेश्चन है वो इक्वल, एक समान अंक प्राप्त मिलेंगे आपको, ठीक है। सो नोट अब हिंदी में भी दिया गया है, आप हिंदी में भी पढ़ सकते हैं। खंड अ तथा ब प्रत्येक से किन्हीं दो प्रश्नों को चुनते हुए कुल पांच प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न संख्या एक अनिवार्य है, सभी प्रश्नों के अंक समान है, मीन्स यहाँ पे जितने भी प्रश्न हैं उनसे आपको अंक एक समान मिलेगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन फर्स्ट पढ़ते हैं जो कि कंपल्सरी है। एक्सप्लेन इन ब्रीफ, मीन्स यहाँ पे दिया गया है explain in brief any five of the following. आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सिर्फ फाइव क्वेश्चन कंप्लीट करने हैं, वो भी ब्रीफ में इसका आंसर देना है। सो फर्स्ट है पोलैरिटी, यहाँ पे डिफाइन करना है पोलैरिटी के बारे में और इसका आंसर ब्रीफली देना है। बी है मीन, मीन मीन्स माध्य, यहाँ पे मीन का आपको डिफिनीशन देना और इसका जो आ, क्या होता है, इसका जो आपके पास संक्षिप्त में इसका फॉर्मूला होता है उसे आपको यहाँ पे लिखना है। Now next question C induce parthenocarpic, यहाँ पे आपको इंड्यूस पार्थेनोकार्पिक के बारे में बताना है। डी है एरेशन, ई है कैलस एंड एफ है फोटोमार्फोजेनेसिस। यहाँ पे ये हो गए आपके क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो कि आपको सभी करने थे, कंपलसरी थे, बट इसमें भी सिक्स दिए हैं आपको, ऑप्शनल है, ओनली फाइव क्वेश्चन कंप्लीट करने हैं। नाउ नेक्स्ट हम लोग देखेंगे सेक्शन ए। सेक्शन ए में आपको किन्हीं दो क्वेश्चन के आंसर देने हैं। सो चलिए देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। What do you understand by experimental embryology? Explain the procedure and application of embryo culture. यहाँ पे आपको प्रायोगिक भ्रूण विज्ञान से आप क्या समझते हैं, भ्रूण संवर्धन की विधि तथा अनुप्रयोग की व्याख्या कीजिए। क्वेश्चन नेक्स्ट है what is photomorphogenesis, discuss the role of light as a morphogenetic factor in plants. Means photomorphogenesis क्या है, पौधों में रूपात्मक कारक के रूप में प्रकाश की भूमिका की चर्चा करो। यहाँ पे आपके दो क्वेश्चन हो गए। नेक्स्ट हम दो क्वेश्चन को आगे देखते हैं। So question number fourth, explain the application of biostatistics in biology. यहाँ पे जीव विज्ञान में जैविक सांख्यिकी की उपयोगिता की व्याख्या कीजिए। यहाँ पे जो आपके जैव सांख्यिकी की उपयोगिता के बारे में है वो आपको उसका एप्लीकेशन लिखना है। फर्स्ट है determine mean, median, mode and in the given value. यहाँ पे आपको कुछ वैल्यू दिए गए हैं और इसका क्या बताना है, मीन बताना है, मीडियन बताना है, मोड बताना है, जो कि इसका बहुत आसान फार्मूला है, आप इसके बेस पे से कर सकते हैं आसानी से। नाउ नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे section B. So section B देखिए क्या है, यहाँ पे भी आपको ओनली टू क्वेश्चन करने हैं। यहाँ पे आपको ए बी करके दिया है, सेम एज वेल एज आपके Botany 1st paper की तरह इसकी पूरी प्रक्रिया है। जैसे आप Botany 1st paper किए थे वैसे ही 2nd paper है, बस यहाँ पे क्वेश्चन एक्सचेंज हुए हैं। सो फर्स्ट है एक्सप्लेन द फॉलोइंग, मीन्स निम्नलिखित की व्याख्या कीजिए। फर्स्ट ए है इसमें स्पोरोफिटिक सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी, नेक्स्ट है गैमेटोफिटिक सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी, सेवंथ है आपका डिस्क्राइब इन ब्रीफ, मीन्स संक्षेप में वर्णन कीजिए। ए है ऑटोक्लेव, यहाँ पे आपको ऑटोक्लेव को डिफाइन करना है, डिस्क्राइब करना है। सो नाउ नेक्स्ट बी मुरासिगे और स्कूस का संवर्धन माध्यम बताना, मीन्स मार्सुगे और स्कूस का आपको कल्चर मीडियम यहाँ पे डिफाइन करना है। Now next question number 8, uh, write short notes on the following. यहाँ पे देखिए स्पेलिंग गलत है, वाइट लिखा है बट यहाँ पे राइट होगा। निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखिए। फर्स्ट है मीन्स ए टोटीपोटेंसी, टोटीपोटेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड नेक्स्ट है आपका बी एक्स प्लांट, एक्स प्लांट टोटीपोटेंसी आपके एक दूसरे से मिलते हैं, आप इसे आसानी से कर सकते हैं। Question number 9, write short notes on the following, means निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ए क्वेश्चन है स्टैंडर्ड डेविएशन एंड बी है merit and demerit of mean. यहाँ पे ये हो गए आपके Botany 2nd paper जो आपका था experimental embryology, morphogenesis and elementary biostatics. आपको इसे 3 घंटे में कंप्लीट करने हैं, मैक्सिमम मार्क्स के आपके 15 हैं। सो ये हो गए आपके Botany paper सेकंड bsc 3rd year। आपके 2020 में ये सारे क्वेश्चन पूछे गए थे, आप इसे अनुमान लगा सकते हैं 2023 में किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। So thank you and have a nice day.